दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं concat मेथड के बारे में कि JavaScript के अंदर string concat मेथड जो काम करता है वो किस तरीके से काम करता है, इसका सिंटेक्स क्या होता है, उसका एक हम एग्जाम्पल देखने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं string concat मेथड के बारे में। तो जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है concat यानी कि हमें यहाँ पे जोड़ने की बात हो रही है, यानी कि अगर हमारे पास स्ट्रिंग है, दो तीन स्ट्रिंग है या जितने भी आपके पास स्ट्रिंग है, अगर उनको ज्वाइन करके आप एक रिजल्ट लाना चाहते हैं, यानी कि सबको ज्वाइन करके एक साथ लाना चाहते हैं, तो आप यहाँ पे concat मेथड को यूज कर सकते हैं। तो इसी के लिए यूज होता है यहाँ पे concat मेथड। अगर इसका सिंटेक्स की बात करें तो यहाँ पे सिंपल सा यहाँ पे इसका सिंटेक्स है वो है, यहाँ पे concat आप लिखेंगे, उसके अंदर जितने भी आप स्ट्रिंग कॉमा दे के पास करते जाएंगे वो एट the end result के फॉर्म में आपको पूरी की पूरी स्ट्रिंग ज्वाइन होके आ जाएगी। तो चलिए हम इसको एग्जांपल के थ्रू देखते हैं कि कैसे concat मेथड यहाँ पे काम करता है। तो ये हमारे पास यहाँ पे एग्जांपल था। तो इसको क्या करते हैं, सबसे पहले मैं यहाँ पे एक वेरिएबल ले लेता हूँ चैनल नेम, और एक और यहाँ पे वेरिएबल ले लेते हैं जिसके अंदर स्ट्रिंग वैल्यू ही हम असाइन करेंगे, फिर उन दोनों को हम concat करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ ग्रीटिंग ग्रीटिंग्स, और यहाँ पे मैं इसको इसके अंदर वैल्यूज असाइन कर देता हूँ स्ट्रिंग लिटरल welcome to. ठीक है, तो ये दो स्ट्रिंग हमारे पास है। अब इन्हीं को हम यहाँ पे concat करके जोड़ने वाले हैं। ठीक है, तो इसको हम कैसे करेंगे आप देखिए, ये जो डॉक्यूमेंट डॉट राइट है इसके अंदर का मैंने जो पहले पास किया था इसको मैं हटा देता हूँ। अब यहाँ पे हम अपने इस स्ट्रिंग को जोड़ने वाले हैं, तो हम कैसे करेंगे, तो ये हमारा जो ग्रीटिंग मेथड है ये एक तरीके का स्ट्रिंग है क्योंकि हमने स्ट्रिंग वैल्यू इसके अंदर असाइन की है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अभी एंड एट the end हमारा यहाँ पे काम क्या है कि इन दोनों को ज्वाइन करना। तो इस स्ट्रिंग को सबसे पहले लिखेंगे या फिर आप दोनों में से किसी स्ट्रिंग को भी पहले लिखेंगे, तो जिस ऑर्डर में लिखेंगे मैसेज उसी के ऑर्डर में आपको एक साथ ज्वाइन होके मिलेगा। तो यहाँ पे ग्रीटिंग ये स्ट्रिंग लिखा, इसी के साथ हम यहाँ पे concat करने वाले हैं किसको, दूसरे वाले को। ठीक है, तो हम यहाँ पे concat मेथड यूज करेंगे और यहाँ पे जो हमारा चैनल नेम है जो भी इसके अंदर स्टोर होगा वो अब आके इसके साथ जुड़ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हो क्या रहा है कि जो हमारी पहली स्ट्रिंग थी, ठीक है, ये welcome to, उसी के अंदर हम ये आगे जोड़ने वाले हैं tutorial zero zero seven. तो यहाँ पे क्या होगा, पहले ग्रीटिंग्स टू के अंदर यानी कि welcome to आ जाएगा, फिर उसके बाद से हम concat कर रहे हैं यानी कि जोड़ रहे हैं। क्या चीज़ जोड़ रहे हैं, वो हम जोड़ रहे हैं चैनल नेम, तो ये आ जाएगा tutorial zero zero seven. तो हमारा जो फाइनल आउटपुट आएगा दोनों ज्वाइन होके वो आएगा welcome to tutorial zero zero seven. तो चलिए हम इसको रन करके देखते हैं यहाँ पे इसकी आउटपुट क्या आती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका जो फाइनल आउटपुट आ रहा है ये tutorial zero zero seven ही आ रहा है। तो आप इसको अलग अलग तरीके से भी कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपके पास तीन कोई चीज़ है, एक और अगर मान लीजिए यहाँ पे वेरिएबल ले लेता हूँ सब्सक्राइब, ठीक है, अगर मैं यहाँ पे दे देता हूँ मैसेज कोई भी, जैसे प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब, ठीक है। अगर ये मैंने मैसेज लिया, अगर इसको भी हमें ज्वाइन करना है तो हम इसको कैसे कर सकते हैं, तो आपने ये पहले वाले मैसेज के साथ आपने concat मेथड लगाया। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि एक वेरिएबल है, दूसरे वेरिएबल को यहाँ पे आप कॉमा दे के सीधा सीधा जोड़ सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर मैंने यहाँ पे सब्सक्राइब दे दिया तो अभी क्या होगा, ये आएगा welcome to tutorial zero zero seven, ये तो यहाँ तक का काम पहले भी हो रहा था। उसके बाद से तीसरा ये जो है ये आके यहाँ पे साथ में कंकेटिनेट हो जाएगा। ऐसे ही अगर और भी मैसेज है आपके पास वो आप ला के यहाँ पे कर सकते हैं कॉमा दे के, ठीक है। तो इस तरीके से जब मैं इसको सेव करके यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे welcome to tutorial zero zero seven please subscribe यहाँ पे आपके सामने आ रहा है। और यहाँ पे स्पेस इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे स्पेस दिया नहीं है। अगर हम यहाँ पे स्पेस दे दें तो यहाँ पे भी स्पेस आ जाएगा। अगर इसको मैं यहाँ से रिफ्रेश करूँ तो आप देख सकते हैं ये स्पेस आ गया है। तो आप इस तरीके से concat मेथड को अपने JavaScript के अंदर इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो I hope आपको, आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर अच्छा लगा आपको तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक भी करते हैं। मिलते हैं आगे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।